हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करता हूँ कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे दोस्तों। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे power method के बारे में, ठीक है। तो ये power method क्या होता है, तो चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, eigen value and eigen vector का जो हम लोग मान निकालते हैं, हम लोग power method के थ्रू भी हम लोग निकाल सकते हैं। इससे पहले हम लोगों ने आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर का मान निकालने के लिए मैं आपको सिखाया हूँ। यदि आप नहीं देखे तो यहाँ पे आई बटन पे आ रहा होगा, आप यहाँ पे क्लिक करके अब हमारे जितने सारे eigen value and eigen vector का वीडियोज हैं आप उन्हें देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो में लोग power method से सीखते हैं कि eigen value and eigen vector कैसे निकालते हैं। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, find the numerically large eigen value of the matrix by power method, ठीक है। अप टू यहाँ पे देखो थ्री आइट्रेशन यहाँ पे दे दिया है, ठीक है। जब आपको थ्री आइट्रेशन दे दिया है तो आपको थ्री आइट्रेशन तक ही हम लोग क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। तो कुछ इस प्रकार से आपको मैट्रिक्स दिया हुआ रहेगा, आपके एग्जाम में भी आएगा इसी प्रकार से। जैसे ए इक्वल टू आपको मैट्रिक्स दिया है one four six minus three four three two minus one five, और यहाँ पे देखो भाई यहाँ पे दे दिया है आपको एक्स नॉट का वैल्यू। ये जो एक्स नॉट है ये क्या है दोस्तों, ये इनिशियल वैल्यू है, इनिशियल आइगन वेक्टर, ठीक है। ये क्या है हमारा इनिशियल आइगन वेक्टर है, ठीक है। तो चलिए इसको हम लोग सॉल्व कैसे करते हैं इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको लिख देना है सॉल्यूशन, ठीक। उसके बाद हम लोग ए जो ये गिवन मैट्रिक्स दिया हुआ है और क्या है ये जो हमारा इनिशियल आइगन वेक्टर है इसको हम लोग लिख लेते हैं। तो ए एक्स नॉट इस प्रकार से लिखते हैं और हम लोग क्या करेंगे जो ये मैट्रिक्स है इसको लिखते हैं one four six minus three four three two minus one five, कुछ इस प्रकार से। उसके बाद एक्स नॉट का जो मान है इसको अभी हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं वन वन वन, ठीक है। उसके बाद क्या करना है आपको सिंपली यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है। तो आपको आई थिंक मल्टीप्लाई करना तो आना ही चाहिए, तो मैं आपको फिर भी बता देता हूँ किस प्रकार से आप लोग मल्टीप्लाई करोगे। तो सिंपली मल्टीप्लाई करने के लिए आपको जि-, जितना बाई जितना कॉलम का है उस प्रकार से यहाँ पे हमने ले लिया। उसके बाद सिंपली आप क्या करोगे, सबसे पहले इस वन को इसके साथ मल्टीप्लाई करना है। तो वन इंटू वन करोगे तो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे प्लस का चिन्ह देना है, क्या हो जाएगा माइनस थ्री इंटू वन करोगे तो माइनस थ्री हो जाएगा। फिर प्लस करना है, फिर टू इंटू वन करोगे तो यहाँ पे आपका टू हो जाएगा, ठीक है। फिर उसी प्रकार से आप क्या करोगे, अब यहाँ पे जाओगे, ये जो सेकेंड रो है फिर फर्स्ट कॉलम के साथ हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा फोर इंटू वन तो आपका यहाँ पे फोर हो जाएगा। फिर प्लस फोर इंटू वन तो फिर ये फोर बन जाएगा। फिर plus minus one into one तो ये आपका माइनस वन हो जाएगा, ठीक। तो चलिए फिर आगे देखते हैं, ये थर्ड रो को फर्स्ट कॉलम के साथ करते हैं मल्टीप्लाई, तो सिक्स इंटू वन करेंगे तो सिक्स हो जाएगा, प्लस थ्री इंटू वन तो थ्री, प्लस फाइव इंटू वन तो आपका फाइव हो जाएगा, ठीक। तो चलो इन सभी को हम लोग क्या कर देते हैं दोस्तों, जोड़ देते हैं। तो देखो क्या हो जाएगा यहाँ पे वन प्लस टू थ्री हो जाएगा, प्लस थ्री माइनस थ्री, तो आपका ये हो जाएगा कितना, जीरो, ठीक। उसके बाद यहाँ पे कितना हो जाएगा, फोर फोर एट हो जाएगा, एट में से आपका एक घट जाएगा, माइनस में है ये, तो ये आपका हो जाएगा आपका सेवन। उसी प्रकार से यहाँ पे देखो छः तीन नौ, नौ और पाँच कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा, ठीक। तो चलिए अब हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, सिंपली यहाँ पे एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है हमेशा। क्या ध्यान रखना है कि यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, कॉमन लेते हैं। तो चाहे आप सबसे मैक्सिमम वाला जो टर्म है ऊपर वाला उसको भी आप कॉमन ले सकते हो, या नहीं तो आप नीचे वाला कॉमन ले सकते हो, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे जो बड़ा वाला वैल्यू है इसको हम लोग कॉमन ले लेते हैं। तो यहाँ पे फोर्टीन है, फोर्टीन को आप यहाँ पे कॉमन ले लो। तो कुछ इस प्रकार से आप फोर्टीन को जब कॉमन लोगे, ठीक है, तो कितना हो जाएगा भैया, यहाँ पे जीरो हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेवन बाई फोर्टीन मतलब जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा, और यहाँ पे वन हो जाएगा। फोर्टीन कॉमन लेने का मतलब क्या हुआ दोस्तों कि आपको क्या करना है, इसको भी फोर्टीन से डिवाइड करना है, इसको भी फोर्टीन से डिवाइड करना है, इसको भी फोर्टीन से डिवाइड करना है, ठीक है। तो कुछ आपका इस प्रकार से ये हो, ये क्या हो गया दोस्तों, आपका eigen vector, sorry eigen value हो गया, और ये सारे आपका क्या हो गया, आइगन वेक्टर। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आइगन वेक्टर, ठीक है। ये लार्जेस्ट आइगन वैल्यू आपका हो गया और ये आपका आइगन वेक्टर हुआ, ठीक। तो चलिए अब हम लोग क्या करेंगे फिर दोस्तों, ये हमारा आइट्रेशन वन लिख लिए ना, ये हमारा आइट्रेशन वन निकल गया, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे क्या, at end of iteration, iteration one, ठीक है। तो जो हमारा लार्जेस्ट है, लार्जेस्ट आइगन वैल्यू कितना निकला दोस्तों हमारे पास, फोर्टीन, ये फोर्टीन निकला, एंड आइगन वेक्टर कितना आया हमारे पास, वो आया zero, zero point five and one, ठीक। अब फिर उसी तरह से हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सेकेंड आइट्रेशन लेंगे, ठीक है। तो चलिए लेते हैं, सिंपली यहाँ पे लेंगे क्या, सेकेंड आइट्रेशन, ठीक है, कुछ इस प्रकार से आइट्रेशन टू यहाँ पे लिखेंगे। तो फिर हम लोग क्या करेंगे, ए एक्स नॉट फिर से निकालेंगे। तो हम लोगों का जो, जो भी हम लोग को मैट्रिक्स दिया हुआ था, कितना दिया हुआ था, वन फोर सिक्स, उसको लिखेंगे माइनस थ्री फोर थ्री, उसके बाद टू माइनस वन फाइव, तो उसको आपको इस प्रकार से लिख लेना है। उसके बाद अभी जो लेंगे एक्स नॉट का मान कौन सा लेंगे, अभी जो निकला है ये, ये वाला वेक्टर को लेंगे, ठीक है। तो चलो कितना हो जाए, जीरो, जीरो पॉइंट फाइव और वन, ठीक। तो चलिए अब क्या करेंगे हम लोग, सिंपली अब फिर उसी तरह से इसको इसके साथ मल्टीप्लाई, फिर इसको इसके साथ मल्टीप्लाई, फिर इसको इसके साथ मल्टीप्लाई, ठीक। फिर उसी तरह से इसको इसके साथ, इसको इसके साथ, इसको इसके साथ। तो चलिए हम मल्टीप्लाई करके मैं एक साथ यहाँ पे मैं आपको लिख करके बता देता हूँ, ठीक है।
तो देखिए दोस्तों हमने क्या किया, सिंपली हम लोग मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ पे लिख दिया, उसके बाद मैं इसको सॉल्व कर दिया, zero plus minus one point five plus two, तो यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव आ गया, उसी तरह से टू है माइनस वन है तो आपका यहाँ पे वन हो गया और यहाँ पे सिक्स पॉइंट फाइव हो गया, ठीक है। फिर हमारा निकल गया। उसकी, उसके बाद हमको क्या करना है, मैं आपको जो बताया था इनमें से जो सबसे बड़ा वाला वैल्यू है नीचे वाला, इसको फिर कॉमन लेना है, ठीक है। तो फिर यहाँ पे आप कॉमन ले लोगे सिक्स पॉइंट फाइव, जब इनमें से सिक्स पॉइंट फाइव कॉमन ले लोगे तो फिर यहाँ पे कितना बच जाएगा, देखो जब इसको सिक्स पॉइंट फाइव से डिवाइड करोगे तो आपके पास यहाँ पे मान आएगा zero point zero seven six nine two आ जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा कितना, zero point one five three zero four और यहाँ पे हो जाएगा वन, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। तो फिर आपका आ, क्या कितना निकल गया यहाँ पे देखो, आइगन वैल्यू आपका कितना निकल गया सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है। इससे पहले आपका कितना निकला था, आपका निकला था फोर्टीन, ठीक। उसी तरह से फिर हम लोग को थर्ड आइट्रेशन निकालना है, यहाँ पे लिखेंगे आइट्रेशन, आइट्रेशन थर्ड, ठीक है। तो चलो फिर आइट्रेशन थर्ड में ए एक्स जीरो इस प्रकार से लिखना है और आपका जो ए मैट्रिक्स है उसको मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ one four six minus three four three two minus one five, ठीक है। तो अब क्या करेंगे यहाँ पे सिंपली जो अभी हमारा एक्स नोट का मान इसको लेंगे, ठीक है, zero point zero seven six nine two zero point one five three zero four, आपको कैलकुलेटर अलावा होगा एग्जाम में, ठीक है। तो आपको डरना नहीं कि इसका मान हम लोग किस प्रकार से निकालेंगे। तो सिंपली फिर क्या करोगे, फिर इसको आपको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। फिर इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे, फिर इसको इसके साथ, फिर इसको इसके साथ, ठीक है। इसी तरह से जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख लेता हूँ, ठीक है। तो हम लोग का मान आ जाएगा one point six four five four minus zero point zero seven six nine six और उसके बाद आएगा five point nine two three four, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया दोस्तों, ये हम लोगों का हो गया आइगन वेक्टर, ठीक है। ये आइगन वेक्टर हुआ। उसके बाद फिर क्या करेंगे, इनमें से फिर सबसे जो बड़ा वाला संख्या है उसको फिर कॉमन लेना है। तो यहाँ पे बड़ा वाला संख्या क्या है, देखो ये five point nine two three four है ना बड़ा वाला संख्या, तो इसको फिर हम लोग कॉमन लेंगे। तो कॉमन लेने का मतलब क्या करते हैं, इसको मतलब डिवाइड करते हैं। तो one point six four five four को डिवाइड करेंगे इससे, तो हमारा मान कितना आएगा यहाँ पे, जब डिवाइड करेंगे तो इसका मान आएगा zero point zero seven six nine two और इसका मान आ जाएगा zero point one five three eight four और इसको इसके साथ डिवाइड करेंगे तो इसका वन आ जाएगा। तो देखो इसका एक तरीका तो ये है कि आपको कितना देर तक आपको आइट्रेशन करना है। एक तरीका ये है कि जैसे कि देखो ये वाला जो मान है यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे कितना आया सिक्स पॉइंट फाइव आया ना, यहाँ पे सिक्स पॉइंट फाइव आया, यहाँ पे फाइव पॉइंट नाइन टू आया। तो इसके बाद यदि आप फोर्थ आइट्रेशन लोगे तो लगभग इसका नियरेस्ट मान निकलेगा। जब यहाँ पे देखोगे कि एक दो डिजिट आपका सेम मिलने लगना शुरू हो जाएगा तो उसके बाद क्या करोगे, वहीं पे आप स्टॉप कर दोगे तो वो आपका फाइनल आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर निकल जाएगा, ठीक है। तो नहीं तो और एक तरीका है एरर फाइंड करके, यदि आप क्वेश्चन में क्वेश्चन का एरर फाइंड कर लोगे तो यदि एरर मिनिमम आएगा तो आपका फाइनल वैल्यू वो आपका हो जाएगा, ये फाइनल आपका आइगन वेक्टर और आइगन वैल्यू निकल जाएगा, ठीक है। तो हमको क्वेश्चन में थर्ड आइटरेशन तक ही कहा था, तो इसलिए हमने यहाँ पे क्या किया, थर्ड आइटरेशन तक ही मैं यहाँ पे निकाल लिया। तो जब आप निकाल लोगे तो आपको लास्ट में लिखना भी है, क्या लिखोगे, the end of the, the iteration, iteration third का जो largest, largest eigen value, eigen value जो निकला है वो कितना निकला भैया, 5.9230, ठीक है। एंड और आइगन, आइगन वेक्टर हम लोग का क्या निकला भैया, ये जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हो 0.7692, 0.15384 एंड 1, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया दोस्तों, आंसर हो गया, ठीक है। और हाँ, यदि हमको क्वेश्चन में थर्ड आइटरेशन तक दिया है, इसी इसलिए हमने यहाँ पे थर्ड आइटरेशन तक ही निकाला है, इसलिए ये हमारा फाइनल वैल्यू ही हुआ, ये आइगन जो हमारा वैल्यू हुआ ये हमारा फाइनल वैल्यू हुआ, ठीक है। ये आइगन वेक्टर हमारा फाइनल हुआ। यदि थर्ड आइटरेशन तक नहीं दिया हुआ रहे मतलब क्वेश्चन में, तो आपको आइटरेशन लेते जाना है जब तक कि इधर वाला मान आपका क्या नहीं आ जाए, मतलब अप्रोक्सीमेटली सेम ना आ जाए, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ हम करते हैं इस वीडियो को एंड। आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको बहुत ही बेहतरीन लगा होगा। यदि अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe जरूर करना। इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।